Jai Bhim. B R Ambedkar dot in में आपका स्वागत है। डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के पूरे परिवार की संपूर्ण जानकारी और जानिए प्रकाश आंबेडकर और राजरत्न आंबेडकर का रिश्ता क्या है। डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर सकपाल का पूरा परिवार महाराष्ट्र के रत्नागिरी जिले के अंबाडवे गांव में रहते थे। बाबा साहब के दादा मालोजी सकपाल और पिता रामजी सकपा दोनों ब्रिटिश सेना में कार्यरत थे। डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर का जन्म 14 अप्रैल 1891 को मध्य प्रदेश के महू गांव में हुआ था। मालोजी सकपाल बाबा साहेब आम्बेडकर के दादाजी रामजी मालोजी सकपाल, भीमाबाई रामजी सकपाल। बाबा साहेब आम्बेडकर के पिताजी एवं माताजी। बाबा साहब के पिता रामजी सकपाल का परिवार बालाराम, गंगाबाई, रमाबाई, आनंद राव, पत्नी लक्ष्मीबाई, मंजुलाबाई, तुलसाबाई, भीमराव यानी बाबा साहब, उनकी पत्नी रमाबाई और सविताबाई। डॉक्टर बाबा साहब एवं उनके भाई परिवार को भी समझते हैं। आनंद राव अंबेडकर बाबा साहब के भाई मुकुंदराव आनंद राव आम्बेडकर, शैलजा बाई बाबा साहब के भतीजे बाबा साहेब आम्बेडकर, यशवंत राव अंबेडकर, मीरा ताई बाबा साहब का लड़का एवं बहू। आइए अब हम आपको यशवंत राव भीमराव आम्बेडकर के पूरी परिवार से मिलाते हैं। यशवंतराव भीमराव आम्बेडकर के तीन बेटे और एक बेटी थी, जिनमें प्रकाश आम्बेडकर, जिनकी पत्नी अंजलि बाई और पुत्र सुजान, बेटी रमाबाई, उनके पति आनंद तेलतुम्बडे, उनकी बेटी प्राची और रश्मि, भीमराव, पत्नी दर्शना बाई, बेटी रितिका। आनंद राज, पत्नी मनीषा बाई, बेटे साहिल और अमन। अब हम आपको बाबा साहब के भतीजे मुकुंदराव आनंदराव आम्बेडकर के परिवार से मिलाते हैं।
अशोक आंबेडकर, पत्नी अश्विनी बाई। अशोक अंबेडकर के दो बेटे हैं, संदेश राज रतन, दिलीप आंबेडकर, पत्नी स्नेहा बाई। दिलीप के दो बच्चे अक्षय, अक्षता, बेटी विद्या बाई, उनके पति काशीनाथ मोहिते, बेटी सुजाता बाई, उनके पति रमेश कदम। जानिए प्रकाश आंबेडकर और राजरत्न आंबेडकर का रिश्ता। राजरत्न बाबा साहब आंबेडकर के भाई के वंशज हैं और इस तरह राजरत्न आंबेडकर प्रकाश आंबेडकर के रिश्ते में भतीजे हैं। Please like, share and subscribe video. इस प्रकार अंबेडकर के वंशज और चौथी पीढ़ी दलितों के अधिकार, मुक्ति और न्याय के साथ-साथ देश सेवा के लिए काम करती रही है। हम सब भारतीयों की तरफ से डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर और उनकी नई पीढ़ी को धन्यवाद और उन्हें शत प्रतिशत नमन। Jai Bhim. Please like, share and subscribe video.